हेलो स्टूडेंट्स, अभी हम लोग स्टार्ट करेंगे factor theory. Factor theory risk management का फर्स्ट चैप्टर है और एकदम इजी टॉपिक है। इसमें बेसिकली हम लोग तीन चार टॉपिक पढ़ेंगे, तो वो क्या क्या चार टॉपिक्स होगी वो एक बार समझ लेते हैं, ताकि फिर पूरा चैप्टर करने में हमारे लिए आसान होगा। सबसे पहले तो हम लोग C A P M को डिटेल में इस चैप्टर में स्टडी करेंगे। C A P M पूरा डिटेल में स्टडी करेंगे। MULTIFACTOR MODEL, इस पार्ट को हम लोग इस चैप्टर में डिटेल में स्टडी नहीं करेंगे, लेकिन इसके साथ C A P M के साथ हम लोग एक कंपैरिजन करेंगे। क्यों? क्योंकि C A P M क्या है, ये एक सिंगल फैक्टर मॉडल है, सिंगल फैक्टर मॉडल है, तो इसलिए हम लोग इस चैप्टर में इसको MULTIFACTOR MODEL के साथ कंपेयर करेंगे। Next, stochastic discount factor and the last one is efficient market hypothesis. ये चार चीज़ हम लोग को इस चैप्टर में करनी है एंड मैं ये चैप्टर आपका कम्प्लीटली स्ट्रिक्ट रखूँगा with the examination point of view. एकदम कम्प्लीटली हर एक चीज़ आपका examination point of view fix रहेगा। अब देखो, चैप्टर के नाम से समझ में आ रहा है कि हम क्या चीज़ के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, फैक्टर्स के बारे में। मतलब देखो, हम लोग इन्वेस्ट क्या चीज़ में करते हैं, हम लोग इन्वेस्ट किसी भी एसेट में करते हैं। सपोज मैंने इन्फोसिस के वन थाउजेंड शेयर्स परचेज किए, बट ये चैप्टर बोल रहा है कि आपको इन्फोसिस को नहीं देखना है, आपको इन्फोसिस को नहीं देखना है, आपको इन्फोसिस के फैक्टर्स को देखना है, इन्फोसिस के डिफरेंट फैक्टर्स को देखना है। फैक्टर्स के अलग अलग रिस्क होते हैं और हर एक फैक्टर के रिस्क के बदले आपको एक प्रीमियम मिलेगा, जिसको हम लोग रिस्क प्रीमियम बोलेंगे। डिफरेंट फैक्टर्स हो सकते हैं, जैसे कि मार्केट फैक्टर हो सकता है, इन्फ्लेशन फैक्टर हो सकता है, इकोनॉमी फैक्टर हो सकता है। तो बहुत सारे ऐसे फैक्टर हैं जिसका हर एक चीज़ का रिस्क के बदले आपको क्या मिलेगा, प्रीमियम। मतलब इन्फोसिस क्या फैक्टर्स निकालेंगे जिसमें कि करेंसी भी एक पार्ट है, करेंसी रिस्क भी हो सकता है। तो हर एक चीज़ का जो रिस्क है उसका आपको क्या मिलेगा, उसका आपको प्रीमियम मिलेगा। तो यहाँ पर हम लोग डिफरेंट फैक्टर्स को स्टडी करेंगे और उन फैक्टर्स के बदले क्या हमें रिटर्न मिल रहा है, क्या उसके बदले हमें रिस्क लेने के बदले क्या हमें प्रीमियम मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, ये चीज़ हम लोग स्टडी करेंगे। Means we are betting on the factors. क्या फैक्टर पे मेरे को जितना रिस्क ले रहा हूँ, क्या मेरे को उसके बदले उतना प्रीमियम मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। क्लियर?
तो अब देखो चैप्टर में हम लोग क्या क्या स्टडी करते हैं। C A P M पढ़ेंगे। C A P M का डिटेल स्टडी के बाद हम लोग C A P M की एजम्पशन पर फोकस करेंगे और कुछ एजम्पशन, अब इसके साथ कंपैरिजन भी है, तो मल्टी फैक्टर मॉडल्स की क्या क्या एजम्पशन है उनके बीच में हम लोग रियल वर्ल्ड में क्या एजम्पशन है उसके बीच में हम लोग कंपैरिजन करेंगे। और जब हम लोग मल्टी फैक्टर मॉडल्स के बारे में स्टडी करेंगे तो उसके साथ साथ ही मैं आपको स्टोकेस्टिक डिस्काउंटिंग फैक्टर बता दूंगा। ये क्या होता है? ये बेसिकली एक रैंडम वेरिएबल है। क्या है? Random variable, random variable, random variable used in pricing an asset, used in pricing an asset. जब कभी भी हम किसी भी एसेट को प्राइस करते हैं और उसमें जब हम लोग रैंडम वेरिएबल्स का यूज़ करते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? Stochastic discount factor. मतलब किसी भी चीज़ का जब आप प्रेजेंट वैल्यू निकाल रहे हैं तो ऑब्वियसली आप उसको क्या कर रहे हैं? डिस्काउंट कर रहे हैं, लेकिन वो डिस्काउंट किससे कर रहे हैं? एक रैंडम वेरिएबल से कर रहे हैं। और उसके बाद एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस, मतलब हमारा जो मार्केट है वो हम मानते हैं कि उसमें कुछ इनएफिशिएंसीज होती है, ठीक है, और वो इनएफिशिएंसीज हम लोग कैसे रिमूव करते हैं? वो रिमूव होती है थ्रू एक्टिव मैनेजमेंट। और रिमूव से भी अच्छा वर्ड है एक्सप्लॉइट। क्या वर्ड है? एक्सप्लॉइट। मतलब उन एफिशिएंसी का हम फ़ायदा उठाते हैं किसके थ्रू से, किसकी मदद से? एक्टिव मैनेजमेंट की मदद से। एक्टिव मैनेजमेंट। मुझे पता चला कि हाँ एक पर्टिकुलर शेयर में कहीं पर कुछ इनएफिशिएंसी चल रही है और वो मुझे पता चल गई, मैंने उसको एक्सप्लॉइट किया कैसे? एक्टिव मैनेजमेंट के थ्रू। क्लियर? तो ये हमारे चैप्टर का एक बेसिक ओवरव्यू था। अब हम लोग चैप्टर के अंदर चलते हैं और देखते हैं कि क्या क्या चीज़ हमें करनी है। चलो अब हम लोग एक बार देखते हैं कुछ फैक्टर्स के एग्जाम्पल कि क्या क्या फैक्टर्स होते हैं और क्या क्या नहीं होते हैं। आप लोग चाहो तो लिख सकते हो, बेटर रहेगा, नोट्स बन जाएंगे। नंबर वन लिखो equity risk. Number one is equity risk. Number two is interest rate risk. Equity risk, interest rate risk. Next is volatility risk. Number fourth is default risk. These all are what? These all are the factors. If someone says there are few assets, there are few assets such as corporate bonds, private equity, hedge funds, कोई बोलेगा कि क्या ये भी फैक्टर्स है? नहीं, ये फैक्टर्स नहीं है, ये एसेट्स है, बट इनके अंदर फैक्टर्स पॉसिबल है। क्लियर? बट हमारे यहाँ पर दो ऐसा चीज़ है जिसको जिसको as an example of factors दिया गया है। Number one is equity. Equity को यहाँ पर फैक्टर बोला है। नेक्स्ट is government bonds, उनको भी फैक्टर्स बोला है। क्लियर?
नेक्स्ट एक और एग्जांपल ऐड कर लो, मार्केट। अपने आप में ये भी जो मार्केट है ये भी अपने आप में ही एक फैक्टर है, ठीक है। तो मार्केट कैसे हम लोग देखते हैं, a tradable a tradable investment factor means you can trade on market. देखो क्या होता है, आज मार्केट में ना बहुत सारी इक्विटीज़ है, अगर मैं वो सारी इक्विटीज़ ले लूँ, सारी इक्विटी ले लूँ, इसका मतलब मेरे पास क्या है, मेरे पास मार्केट पोर्टफोलियो है। इसका मतलब क्या है, I am trading in market. Clear? Including investment cycle is also a market factor. Point number six. एक और investment investment style, investment style is also a factor which includes value. क्या आप वैल्यू में वेल जिस शेयर में आपको वैल्यू दिखती है, कम दाम का शेयर है, क्या आप उसमें इन्वेस्ट करते हैं? क्या आप ग्रोथ वाले शेयर में इन्वेस्ट करते हैं, लो वोलेटिलिटी में इन्वेस्ट करते हैं, या फिर आप मोमेंटम में इन्वेस्ट करते हैं? ये सब भी हमारे क्या हैं, फैक्टर्स हैं, ठीक है। तो फैक्टर्स एक बार वापस से बता देता हूँ। इक्विटी रिस्क, जो आज एक पर्टिकुलर शेयर का जो रिस्क है वो भी एक फैक्टर है। इंटरेस्ट रेट का भी एक रिस्क होता है, उसकी वॉलेटिलिटी क्या है, ठीक है। डिफ़ॉल्ट रिस्क भी अपने आप में ही एक तरह से फैक्टर है। उसके बाद मार्केट भी एक फैक्टर है। नेक्स्ट इन्वेस्टमेंट स्टाइल भी एक फैक्टर है। इसके अलावा सेवेंथ मैक्रो इकोनॉमिक्स भी फैक्टर्स हो सकते हैं, मैक्रो इकोनॉमिक भी फैक्टर्स हो सकते हैं जिसमें इन्फ्लेशन और इकोनॉमिक ग्रोथ आता है, इन्फ्लेशन और इकोनॉमिक ग्रोथ आता है। क्लियर? और इसके अलावा मैंने दो ठो जो एडिशनल बताए थे वो भी लिख लो, equities equities and government bonds, ये भी हमारे फैक्टर्स हैं। और मैंने आपको कुछ एग्जाम्पल दिए थे, कुछ एक्सेप्शन जिनको हम लोग इंक्लूड नहीं करते हैं फैक्टर्स में। कॉरपोरेट बॉन्ड्स वो भी लिख लो, will not be included as factors, will not be included as factors. Number one, private equity, उसके बाद कॉरपोरेट बॉन्ड्स और हेज फंड्स।
ये सारी चीज़ें हमारे पार्ट ऑफ the syllabus में गिवन है, सो मैंने आपको बता दी। तो फैक्टर्स में क्या क्या आता है, आठ चीज़ें आती हैं, और क्या क्या चीज़ें फैक्टर्स नहीं हैं वो मैंने आपको दिखा दी। इससे अगर आपका एक डायरेक्ट क्वेश्चन बन गया एग्जाम में तो आप अभी ईजिली बता पाओगे, क्योंकि अब आपको पता है कि क्या आता है और क्या नहीं आता है। क्लियर? यहाँ तक कि ये जो छोटे छोटे मैंने पॉइंट्स बताए हैं इनको भी याद रखना। इन्वेस्टमेंट स्टाइल में वैल्यू होता है, ग्रोथ होता है, मोमेंटम होता है, low volatility, high volatility. Macro economics में inflation and economic growth. Clear? तो हम लोग एक और बात बोल सकते हैं कि सर जो हमारा एसेट है वो कम्प्लीटली क्या है, बंडल ऑफ रिस्क है, मतलब उसके अंदर बहुत सारे रिस्क फैक्टर्स होते हैं। Asset is a bundle of risk factor. ठीक है, लिखना चाहो तो लिख सकते हो, asset is a bundle of risk factor. One more important point given in the book, if if you invest in higher volatility and this higher volatility will include higher asset risk, and this was mostly impacting you in the bad times. What are those bad time? It can be high inflation, it can be high inflation or it can be low economic growth. High inflation and low economic growth. तो आप क्या बोलोगे कि देखो मैंने तो हाई वॉलेटिलिटी में इन्वेस्ट किया है एंड इन केस अगर मार्केट ख़राब हो जाता है तो मेरा एसेट का रिस्क बहुत ज़्यादा हो जाएगा, for that I need risk premium. तो उसके लिए आपको क्या मिलता है, रिस्क प्रीमियम मिलता है। कंप्लीट। तो यहाँ तक हम लोग एक जो फैक्टर है बेसिकली हम उसको अच्छे से स्टडी कर चुके हैं। क्लियर? चलो यहाँ पर एक छोटा सा हेडिंग डाल के लिख दो, इंपॉर्टेंट है। What are the three principles of what are the three principles of factor theory? Number one, factor are important not the asset. मैंने एक्सप्लेन कर दिया ऑलरेडी कि हम लोग फैक्टर में इन्वेस्ट करते हैं, एसेट में नहीं। नेक्स्ट, ये भी एक्सप्लेन कर चुका हूँ, asset represents bundles of factor, asset represents bundles of factor. Next, investor have differing optimal risk exposure, means हर इन हर इंसान, हर इन्वेस्टर जो इन्वेस्ट करता है उनके रिस्क रिस्क एक्सपोजर अलग होते हैं। कोई हाई रिस्क टेकिंग होता है तो कोई लो रिस्क टेकिंग होता है, तो सब अलग अलग डिफरेंट तरह के इन्वेस्टर्स होते हैं। क्लियर? मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप नोट्स बना लेते हैं अच्छे से हैंड रिटन, अभी जो मैं पढ़ा रहा हूं आपको, तो आपको एग्ज़ाम टाइम में उन हैंड रिटन नोट्स के अलावा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। क्लियर? चलो अभी हम लोग C A P M के पास आ जाते हैं। हमारा फैक्टर्स हम लोग समझ चुके हैं कि फैक्टर्स क्या होता है। अब हम लोग C A P M को समझते हैं। देखो वैसे तो इसका पूरा नाम है, लिख लो, capital asset capital asset pricing model. ठीक है, मतलब किसी भी कैपिटल एसेट को हम लोग जब प्राइस करते हैं तो उसके लिए हम लोग CAPM को यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अब देखो CAPM किसी भी कैपिटल एसेट को प्राइस करने से पहले अपने बारे में एक्सप्लेन तो करेगा कि वो क्या है, कैसे करता है, तो वो CAPM को अभी हम लोग स्टडी करेंगे। तो सबसे पहला बात ये CAPM क्या बोलता है कि मैं ना किसी भी एसेट को आइसोलेशन मतलब अकेले में नहीं देखूंगा, बट ये लिख लो, but in relation to other assets, relation to other assets, but in relation to other assets and to the market, and to the market. मतलब अगर आज वो किसी भी एसेट को, सपोज एक एसेट है x, अब उसको x को प्राइसिंग करना है। अब जब वो प्राइसिंग करेगा तो बोलेगा कि मैं सिर्फ x को नहीं देखूंगा, मैं किसको देखूंगा, मैं मार्केट को देखूंगा। मतलब मार्केट में जो एसेट्स है मैं उनको ऑब्जर्व करूंगा और उनको ऑब्जर्व करके मैं इस x की प्राइसिंग करूंगा। ठीक है, तो यहाँ पर CAPM एक सिंगल फैक्टर मॉडल है। मतलब आज इसको एक पर्टिकुलर एसेट एक्स की प्राइसिंग करनी है, इसकी वैल्यू निकालनी है कि बाजार में अभी इसका भाव क्या होना चाहिए। तो ये बोलेगा इसका भाव पता लगाने के लिए ना मैं मार्केट को देखूंगा, बस मार्केट ही मेरा फैक्टर है, मैं और किसी पे चीज़ पे ध्यान नहीं दूंगा, मैं सिर्फ मार्केट पे ध्यान दूंगा और मार्केट के अकॉर्डिंग मैं इस एसेट की प्राइसिंग कर दूंगा। अब मार्केट को ये मेजर करता है in the form of beta. Market को कैसे मेजर करता है? बीटा के फॉर्म में मेजर करता है। ठीक है, तो यहाँ पर CAPM बोलेगा एक्स तेरे को अपनी प्राइसिंग करवानी है, अच्छा रुक मैं तेरे को मार्केट से बीटा निकाल के देता हूँ, उस बीटा के अकॉर्डिंग मैं तेरी प्राइसिंग कर दूंगा। क्लियर? अब ये लोग बीटा निकाल के कहाँ से लाते हैं? तो बीटा ये लोग निकाल के लाते हैं मार्केट और उस पर्टिकुलर एसेट एक्स के थ्रू। मतलब ये लोग कोवेरियंस निकालते हैं। कोवेरियंस किसके बीच में निकालते हैं? जो हमारी एसेट है एक्स उसका रिटर्न लेंगे और मार्केट का रिटर्न लेंगे। जो हमारी एसेट एक्स है सपोज उसका रिटर्न are x और मार्केट का return R M divided by क्या, वेरिएंस, डिवाइडेड बाय वेरिएंस। लेकिन वेरिएंस किसका लेंगे? मार्केट का। जब ये करते हैं इससे उनको क्या मिलता है? मार्केट का बीटा मिल जाता है। ठीक है, अब बीटा मिलने के बाद अब बोलेंगे कि सर आप एक्स की प्राइसिंग मतलब एक्स का जो रिटर्न है तो कैसे निकालेंगे? तो उसको निकालने के लिए हम लोग एक तरीका फॉलो करते हैं, that is मार्केट में जो रिस्क फ्री रेट मिलता है, अगर मैं आज अपना पैसा कहीं भी डाल दूं मुझे risk free rate of return तो मिलेगा ही मिलेगा, तो एक्स भी तुमको वो देगा ही देगा, लेकिन उससे ज़्यादा देगा। उससे ज़्यादा क्यों देगा? क्योंकि तुम एक्स में जब इन्वेस्ट किए हो तो तुमने रिस्क लिया है, अब उस रिस्क का तुमको प्रीमियम मिलेगा। अब वो प्रीमियम क्या होगा, वो ये वाला पार्ट होगा जो मैं अभी लिखूंगा। बोला कि बीटा का मल्टीपल में मिलेगा, बीटा का मल्टीपल में मिलेगा, लेकिन R M minus R F, R M minus R F. अब देखो ये R M minus R F कहाँ से आया, ये थोड़ा सा समझ लो, क्योंकि समझोगे नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगा। बोला कि मैं तुमको एक फैक्टर है कि जो मार्केट का रिटर्न है उसका बीटा के अकॉर्डिंग मैं तुमको पैसा दूंगा, लेकिन अब वो देखो आज ये जो आर एफ है, ये आर एफ तो तुम्हारे मार्केट में भी इंक्लूडेड होगा, तो बोला कि तुम इसमें से आर एफ निकाल दो क्योंकि मैंने आर एफ ऑलरेडी इंक्लूड कर लिया, तो इसको जो प्रीमियम मिलेगा वो आर एफ पे नहीं मिलेगा, आर एफ तो मिलेगा ही मिलेगा, उस पर कोई प्रीमियम नहीं हो सकता। तो बोला सपोज़, अब इसको मैं आपको अच्छे तरीके से समझाता हूँ। सपोज़ मेरा आर एफ जो है वो चार परसेंट है और मार्केट का जो रिटर्न है, मार्केट का जो रिटर्न है वो नौ परसेंट आता है, मार्केट का रिटर्न नौ परसेंट आता है। अब बताओ ये जो नौ परसेंट मार्केट का रिटर्न है इसमें तो चार percent already R F included है ना, तो सोल रिटर्न विदाउट रिस्क, तो ये क्या है, ये चार परसेंट तो विदाउट रिस्क है, मैं रिस्क नहीं लूँगा तो भी मुझे मिलेगा। तो ये नौ परसेंट जो मिला इसमें तो चार परसेंट इंक्लूडेड था, तो रिस्क प्रीमियम कितना हुआ, रिस्क प्रीमियम मेरा सिर्फ और सिर्फ पाँच परसेंट हुआ। अब मेरा बीटा आया टू, बीटा आया टू, मतलब कि तुम्हारा जो मार्केट का पाँच परसेंट है उसका दो गुना, मतलब तुमको कम से कम दस परसेंट रिटर्न मिलना चाहिए, because तुम्हारा ये जो एसेट एक्स है ना ये बहुत रिस्की है, एसेट एस एक्स जो है वो बहुत रिस्की है, तो रिस्की होने के वजह से तुम्हारा बीटा डबल है, टू है, तो तुमको कितना मिलना चाहिए, रिस्क प्रीमियम दस मिलना चाहिए। ठीक है, रिस्क प्रीमियम कितना मिलना चाहिए, दस। तो रिटर्न ऑफ एक्स क्या हो जाएगा, चार आर एफ था प्लस दस, मतलब आर एक्स is fourteen, मतलब जो एक्स का जो रिटर्न है वो कितना परसेंट होना चाहिए, फोर्टीन परसेंट। अब समझ लो इस चीज़ को एकदम अच्छे से समझ में आ जाएगा। आर एफ कितना था, चार परसेंट, मार्केट रिटर्न कितना था, नौ परसेंट, बीटा कितना था हमारा टू, are x कितना आया फोर्टीन परसेंट। इसका मतलब कि अगर तुम एक्स में इन्वेस्ट करोगे तो तुमको कम से कम फोर्टीन परसेंट एक्सपेक्टेड रिटर्न, ये फोर्टीन परसेंट क्या है, एक्सपेक्टेड एक्सपेक्टेड रिटर्न है कि अगर आज तुम सौ रुपया लगा रहे हो तो एक साल बाद कम से कम तुमको एक सौ चौदह रुपया मिलना चाहिए। यही तुम्हारे लिए बेस्ट है। क्यों? क्योंकि इसका जो रिस्क है वो बहुत ज़्यादा है। ठीक है, एक और एग्जांपल लेते हैं इसी में। सपोज़ मेरा बीटा टू नहीं होके टू नहीं होके सिर्फ और सिर्फ ज़ीरो पॉइंट फाइव होता, तो हमारा आर एक्स क्या होता है? देखो, R X is equals to four plus zero point five nine minus four, that is four plus two point five, that is six point five. मतलब अगर मैं आर एक्स में भी इन्वेस्ट करूँगा तो मुझे सिक्स पॉइंट फाइव ही मिलेगा। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि आपका देखो जो रिस्क फैक्टर है, beta is a risk factor, बोल रहा है कि आपका रिस्क कम है तो रिस्क कम है तो रिटर्न भी तो कम होगा। रिस्क कम मतलब रिटर्न भी कम। कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, रिस्क कम तो रिटर्न भी कम, बीटा is risk. और यहाँ पे जो हमें मिला वो रिटर्न है। तो अगर दो था, मेरा बीटा दो था, हायर रिस्क, तो मेरे को रिटर्न भी ज़्यादा मिल रहा था। बीटा कम हो गया तो मेरा रिटर्न भी कम हो गया। मतलब ज़ीरो पॉइंट फाइव बोलने का मतलब क्या है कि मार्केट में तुमको जितना रिस्क है ना, उसका भी आधा रिस्क है तुम्हारा इस पर्टिकुलर शेयर में। तो मतलब मार्केट से भी अच्छा मेरा ये शेयर है। तो अगर रिस्क कम है तो आपका रिटर्न भी कम ही होगा। ठीक है, तो हमारे यहाँ पर CAPM के हम लोग सब इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिख रहे थे, तो दो पॉइंट हो गए। अब हम लोग थर्ड पॉइंट में, नहीं फर्स्ट पॉइंट ही था ये, अभी हम लोग सेकंड पॉइंट में आ जाते हैं। सेकंड पॉइंट क्या बोलता है? सेकंड पॉइंट बोलता है कि हम लोग जो हमारे पोर्टफोलियो में शेयर्स रखते हैं ना, they are in proportion to the market capitalization. लिख लो प्रपोर्शन, जो हमारा इन्वेस्टमेंट है, अपनी लैंग्वेज में बना के लिख लो that your investment is in proportion to their market capitalization. Investment is proportion to their market capitalization where the sole factor, लेकिन जो हमारा फैक्टर होगा वो फैक्टर क्या है, वो हमारा मार्केट पोर्टफोलियो है। मतलब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट टर्म है that is market. C A P M क्या फॉलो करता है? Market capitalisation. इसके प्रपोर्शन पे ही हम लोग अपने पोर्टफोलियो में इन्वेस्टमेंट करते हैं। सपोज अगर मार्केट में पांच शेयर्स हैं, पांच शेयर है और इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन थर्टी है, इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन ट्वेंटी है, इसका टेन है, इसका फोर्टी है और इसका एट्टी है। ये हमारी मार्केट कैपिटलाइजेशन है और मेरे पास सिर्फ और सिर्फ सौ रुपया ही है इन्वेस्ट करने के लिए। तो मैं क्या करूँगा, मैं इन सब का टोटल करूँगा। टोटल कितना होता है?
तो टोटल दो सौ आ गया। अब इसका हम लोग परसेंटेज निकाल लेंगे, हर एक का परसेंटेज क्या है। जैसे कि टेन फाइव परसेंट होता है, ठीक है। ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी परसेंट, ये कितना हो जाएगा फोर्टी परसेंट, और ये कितना हो जाएगा टेन परसेंट, ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव परसेंट। मतलब हम लोग सपोज ये x है, ये y है, ये z है, ये L है और ये m है, पांच शेयर थे, तो x में हम लोग कितना रुपया डालेंगे पच्चीस रुपया, y में कितना डालेंगे दस रुपया, z में कितना पाँच रुपया, बीस रुपया, चालीस रुपया। इस तरीके से हम लोग अपने इन्वेस्टमेंट को प्रपोर्शनेट करके डालेंगे, मतलब on the basis of their market capitalization. Clear हो गया कॉन्सेप्ट? तो ये हमारा पॉइंट नंबर टू था जिसमें हम लोग मार्केट कैपिटलाइजेशन पे डाले। अब मार्केट कैपिटलाइजेशन में इन्वेस्ट करने से आपको कुछ फ़ायदा होगा। वो क्या फ़ायदा होगा? वो बोलता है कि आप अपना आइडियोसिंक्रेटिक रिस्क को डाइवर्सिफाई कर रहे हैं। पॉइंट लिख लो, आइडियोसिंक्रेटिक रिस्क को आप डाइवर्सिफाई कर रहे हैं, मीन्स जो फर्म स्पेसिफिक रिस्क है। फर्म स्पेसिफिक रिस्क बोलने का मतलब कि आज एक आपके पास X, Y, Z, L और M, ये पांच आपके पास कंपनियों के शेयर है। सपोज M डूब गया, M डूब गया, लेकिन आज क्या होगा, आज आपका सब में बटा हुआ है पैसा, तो एक सिर्फ M के डूबने से आपके पोर्टफोलियो पे ज़्यादा असर नहीं होगा। इसको हम लोग बोलते हैं आइडियोसिंक्रेटिक, मतलब फर्म स्पेसिफिक रिस्क। या फिर सपोज करो सिर्फ X डूब गया, तो सिर्फ X के ख़त्म होने से आपके पोर्टफोलियो पे क्या बहुत बड़ा प्रॉब्लम आ जाएगा क्या? नहीं आएगा। तो आप डाइवर्सिफिकेशन बेनिफिट लिए, मतलब जब आप मार्केट पोर्टफोलियो में इन्वेस्ट करते हैं तो एक पर्टिकुलर शेयर या कंपनी के लॉस में जाने से आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो सर आप बोलेंगे फिर इसमें रिस्क क्या चीज़ का? इसमें रिस्क है मार्केट रिस्क का। कैसा? Market risk. जब शेयर बाजार टूटता है तो आप देखना सारे के सारे शेयर टूटेंगे, सारे के सारे जब शेयर टूटेंगे तब आपका पोर्टफोलियो नीचे जाएगा। क्लियर? तो लिख लो आइडियोसिंक्रेटिक रिस्क डाइवर्सिफाई, ये आपका जो रिस्क है ये डाइवर्सिफाई हो गया, एक सिंगल रिस्क बचा वो है मार्केट रिस्क। तो मतलब अब ये तो आपका रिस्क रहा नहीं, अब आपका रिस्क क्या है, सिर्फ मार्केट रिस्क है। तो पॉइंट नंबर फोर, जो आपको प्रीमियम भी मिलेगा वो प्रीमियम क्या चीज़ के नाम का मिलेगा, वो प्रीमियम आपको मार्केट रिस्क के नाम का मिलेगा, क्योंकि आप एक ही तरह का रिस्क ले रहे हैं, वो रिस्क क्या है, मार्केट रिस्क। तो प्रीमियम भी तो आपको मार्केट का ही मिलेगा। तो जो मैंने आपको दिखाया मार्केट रिस्क क्या है, बीटा, जो प्रीमियम मिलता है वो क्या चीज़ में मल्टीप्लाई करके मिलता है? मार्केट रिस्क के प्रीमियम में। आर एफ तो हमें मिलेगा, प्लस जो प्रीमियम मिलता है मतलब एक्स्ट्रा अबव आर एफ मुझे क्या मिलता है? प्रीमियम मिलता है। प्रीमियम क्यों मिलता है? Because मैं रिस्क ले रहा हूँ। और ये प्रीमियम कैसे निकलता है? बीटा से मल्टीप्लाई करते हैं मार्केट रिटर्न को, तब जाके मुझे प्रीमियम मिलता है। बात समझ में आ रही है? हर एक चीज़ को ट्राई टू सिंप्लीफाई it, ठीक है ना। Now diversification करने का आपको एक बेनिफिट क्या मिलता है, वो आपको ये होता है कि जो आपका शार्प रेशियो होता है, शार्प रेशियो, इसको हम लोग फर्दर डिटेल में स्टडी करेंगे, लेकिन यहाँ पर just for a point wise हम लोग चल रहे हैं, तो खाली लिख के रख लो कि शार्प रेशियो आपका इम्प्रूव होता है, मतलब बेटर होता है, ठीक है। वैसे शार्प रेशियो क्या होता है? It is risk premium divided by total risk. लिख लो, risk premium divided by total risk, ठीक है। अब देखो टोटल रिस्क तो कम हो गया। टोटल रिस्क क्या होता है? Idiosyncratic risk plus market risk. लेकिन आपका आइडियोसिंक्रेटिक रिस्क तो एकदम जीरो हो गया, मतलब जब हमारा डिनोमिनेटर कम होता है तब हमारा जो रिजल्ट होता है वो हायर होता है। डिनोमिनेटर कम होने से हमारा रिजल्ट हायर होता है। तो हम लोग क्या बोलते हैं कि टोटल रिस्क कम हो गया because ideo idiosyncratic risk तो रहा नहीं, तो मेरा जो शार्प रेशियो है वो इम्प्रूव हो जाएगा। क्लियर? अब हम लोग पॉइंट नंबर सिक्स में देखेंगे मीन वेरिएंस एफिशिएंट पोर्टफोलियो। चलो हेडिंग लिख दो यहाँ पे। पॉइंट नंबर सिक्स क्या हमारा? Mean variance efficient portfolio. Mean variance efficient portfolio. चलो इसको ऐसा समझा दूंगा कि हमेशा याद रहेगा, लेकिन एकदम ध्यान से समझना। मैं दो शेयर लेता हूँ, एक एक्स एक वाई। इस शेयर में मेरा पाँच परसेंट का रिटर्न है और इस शेयर में मेरा छः परसेंट का रिटर्न है, लेकिन इसमें जो मेरा रिस्क है वो वन परसेंट है और इसमें जो मेरा रिस्क है वो फाइव परसेंट है। ये रिटर्न है और ये रिस्क है। आप बताओ, बीइंग अ रैशनल इन्वेस्टर, मतलब बुद्धिमान इन्वेस्टर, आप कौन से वाले शेयर में इन्वेस्ट करना चाहोगे? तो आप बोलोगे कि सर मैं तो एक्स में इन्वेस्ट करूँगा। ठीक है, रिटर्न थोड़ा कम है, लेकिन सर आप देखिए रिस्क भी तो कितना कम है। सिर्फ एक परसेंट हायर रिटर्न के लिए क्या मैं चार परसेंट एक्स्ट्रा रिस्क ले लूँगा? सर नहीं लूँगा, बिल्कुल भी नहीं करूँगा ऐसा मैं। तो उसके लिए हम लोग क्या किए यहाँ पर देखो, रिटर्न मतलब मीन, रिस्क मतलब वेरिएंस। हम लोग इन दोनों में फाइट करवाए, रिस्क और रिटर्न में फाइट करवाए, और फाइट करवा के हमें क्या देखा कि सर हम तो एक्स में ही इन्वेस्ट करेंगे। क्लियर?
तो इसमें हम लोग सबसे पहले मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, फिर बाद में पॉइंट्स ऐड करवा दूंगा। तो एक्सप्लेनेशन क्या बोलता है कि अगर ये मेरा ये मेरा रिटर्न है और ये मेरा रिस्क है, ठीक है। अगर मैंने बोला कि मैं गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्ट करता हूँ और मेरे को दो परसेंट का रिटर्न मिलेगा, तो क्या बताओ यहाँ पर रिस्क है? तो रिस्क नहीं है, तो मेरा जो पॉइंट है वो यहीं पर रहेगा, मतलब नो रिस्क और रिस्क ज़ीरो है, रिटर्न दो परसेंट है। बट मैं बोला कि नहीं यार, अब मैं थोड़ा सा गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ से निकल के मैं थोड़ा सा इक्विटीज़ में भी इन्वेस्ट करता हूँ, मेरा रिटर्न तो इंक्रीज़ हो जाएगा। सपोज मेरा रिटर्न फोर परसेंट हो गया, रिटर्न मेरा फोर परसेंट हो गया, लेकिन मेरा अब रिस्क भी तो इंक्रीज़ हो गया। मैं बोलूँगा नहीं, मैं और लालची हुआ, मैं बोला नहीं यार सात परसेंट लगाते हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटी में थोड़ा पैसा लगाऊंगा और इक्विटीज़ में और ज़्यादा लगा दूंगा, मेरा रिस्क और बढ़ गया। मैं और किया, मेरा रिस्क और बढ़ गया। मतलब आप देख रहे हो क्या हो रहा है, ये क्या है, मेरा रिस्क भी बढ़ते जा रहा है तो रिटर्न भी इंक्रीज होते जा रहा है, एकदम नॉर्मल। लेकिन ये लाइन क्या दिखा रहा है, ये लाइन आपको दिखा रहा है आप अपना कैपिटल कैपिटल को कैसे एलोकेट कर रहे हैं, how you are allocating your capital. यहाँ पर अगर मैं सिर्फ टू परसेंट की बात करूँ तो टू परसेंट में आप सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट सिक्योरिटी में इन्वेस्ट कर रहे थे। अगर आपके पास सौ रुपया था तो आपने पूरा सौ का सौ रुपया गवर्नमेंट सिक्योरिटी में डाला और दो परसेंट का रिटर्न कमाया। लेकिन आप जब फोर परसेंट में आए तब आपने क्या किया, आपने अपना सिक्सटी रुपीज़ तो गवर्नमेंट सिक्योरिटी में डाल दिया, फोर्टी परसेंट आपने इक्विटी में डाल दिया। तो यहाँ से आपको दो परसेंट का तो इनकम मिला, यहाँ से आपको एडिशनल छः परसेंट का मिल गया। I am just giving an example. ये हम लोग वेटेड एवरेज करके फोर निकाले। तो फिर क्या हुआ, जब मैं सात परसेंट के पास गया तो मैंने यहाँ पर सिर्फ तीस रुपया रखा और सत्तर रुपया इक्विटी में लगा दिया। और मेरे को इनकम का मन हुआ बारह परसेंट, मैं अब गवर्नमेंट सिक्योरिटी में लगाया ही नहीं, पूरा सौ का सौ रुपया मैंने इक्विटी में लगा दिया, पूरा सौ का सौ इक्विटी में लगा दिया। यहाँ पर एकदम मेरे को बारह परसेंट मिल गया। तो देखो मेरा रिस्क भी तो इंक्रीज हो गया। तो ये लाइन क्या बोलती है कि how you are investing, how you are allocating your capital. तो इस लाइन को हम लोग बोलते हैं capital allocation line, C A L, कि आप अपना पैसा कैसे मार्केट में इन्वेस्ट कर रहे हो। ठीक है, कैपिटल एलोकेशन लाइन तो सीख लिया। अब हम लोग सेकंड पॉइंट जो सीखने वाले हैं वो सीखेंगे एफिशिएंट फ्रंटियर। लिख लो, एफिशिएंट फ्रंटियर। ये एफिशिएंट फ्रंटियर क्या है बेसिकली? ये आपको ना डाइवर्सिफिकेशन बेनिफिट के बारे में बताता है। कुछ इस तरह का होगा, थोड़ा सा और इम्प्रूव करना पड़ेगा डायग्राम को, समथिंग लाइक this. मतलब कि अगर मैं यहाँ इन्वेस्ट कर रहा हूँ, देखो यहाँ पर कहाँ कहाँ पॉसिबिलिटी है इन्वेस्टमेंट का। एक यहाँ सपोज, एक और यहाँ इन्वेस्ट करता हूँ, एक और यहाँ इन्वेस्ट करता हूँ, एक यहाँ इन्वेस्ट करता हूँ और एक यहाँ इन्वेस्ट करता हूँ, ठीक है, और एक यहाँ पर भी। ये हमारा एफिशिएंट मार्केट फ्रंटियर का मैं आपको अब एक्सप्लेन करने वाला हूँ कैसे होगा। देखो ये हमारा रिटर्न है और ये हमारा रिस्क है। कुछ पार्ट तो आप देखना, आप देखते ही समझ जाओगे कि वहाँ तो मैं इन्वेस्ट नहीं करूँगा, ठीक है। कौन कौन सा क्या क्या पार्ट होगा आप देख खुद ही देखिएगा। ये हमारा, ये मैंने कंप्लीट कर दिया। सबसे पहले तो एक चीज़ जो मैं आपको समझा देता हूँ, फिर हम लोग इस ग्राफ के ऊपर आएंगे। ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पर जा रहे हैं, मतलब मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ और मेरा रिस्क कम हो रहा है। यहाँ पर आप सबसे कम रिस्क पा रहे हैं, मतलब मैंने ज़्यादा इन्वेस्ट किया बट फिर भी आपको रिस्क कम मिल रहा है। ये रिस्क कम क्यों है? Because of diversification benefit. एक लिमिट तक तरीके से अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपका डाइवर्सिफिकेशन बेनिफिट मिलता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर मैं आपको पॉइंट्स बता देता हूँ, one two three four five. अब बताओ आप वन में इन्वेस्ट करना चाहोगे कि फाइव में? अगर मैं आपको सिर्फ दो ऑप्शन दे दूँ, वन और फाइव, तो आप बोलोगे कि सर मैं फाइव में इन्वेस्ट करना चाहूँगा। क्यों सर? देखिए जितना रिस्क वन में है उतना ही रिस्क फाइव में है, जितना ही रिस्क वन में है उतना ही रिस्क फाइव में है, लेकिन फाइव में मेरा रिटर्न ज़्यादा है। चलो ठीक है, यहाँ पे फाइव जीत गया। अब टू और फोर में देखो, जितना रिटर्न टू में है क्या उतना रिटर्न फोर में है? नहीं, बट रिस्क सेम है, तो कहाँ जाऊँगा? हायर रिस्क के पास या हायर रिटर्न के पास, हायर रिटर्न के पास। तो मैंने यहाँ पर भी फोर चूज़ कर लिया। इसका मतलब कि मेरा ये जो इस ग्राफ का नीचे वाला हिस्सा है, मतलब ये वाला हिस्सा, ये तो बेकार है, इसका कोई मतलब नहीं है। तो हमारा मतलब क्या चीज़ से बनता है? हमारा मतलब सिर्फ इससे बनता है। और ये जो पॉइंट है, ये वाला जो पॉइंट है, इसको हम लोग बोलते हैं, ये जो पॉइंट नंबर थ्री है, मतलब इस पॉइंट पे आपको रिस्क एकदम कम है और रिटर्न बहुत ज़्यादा है। मतलब शार्प रेशियो क्या होता था? शार्प रेशियो आपको रिस्क प्रीमियम, यहाँ पर प्रीमियम मतलब रिटर्न बाय रिस्क, तो शार्प रेशियो आपका यहाँ पर सबसे ज़्यादा होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखो, यहाँ पर आपको रिटर्न ज़्यादा है। कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करो। शार्प रेशियो क्या बोलता है? Return by risk. Sir risk एकदम कम और रिटर्न एकदम ज़्यादा, तो शार्प रेशियो एकदम ज़्यादा, और शार्प रेशियो जितना ज़्यादा होता है उतना मेरे लिए बेनिफिट होता है। तो ये जो पॉइंट है यहाँ पर शार्प रेशियो एकदम कम से कम है। क्लियर? तो यहाँ पर शार्प रेशियो कम है, तो ये मेरा सबसे फेवरेट चॉइस ऑफ एसेट है। इसको हम लोग बोलते हैं मीन वेरिएंस एफिशिएंट पोर्टफोलियो। लिख लो, फिर वर्डिंग्स को समझ जाना, पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। Mean variance mean variance efficient portfolio, efficient portfolio. देखो मीन वेरिएंस क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पर हम लोग रिस्क और रिटर्न को कंपेयर कर रहे हैं। Mean is the return, variance is the risk. Efficient portfolio, word is the efficient, मतलब अच्छा पोर्टफोलियो है। यहाँ पर अगर मैं इन्वेस्ट करता हूँ तो अच्छा मिलेगा। क्यों अच्छा मिलेगा? क्योंकि यहाँ पर जो मेरा शार्प रेशियो है वो मैक्सिमम होगा, शार्प रेशियो मैक्सिमम होगा। क्लियर? तो अब देखो, अब हम लोग कंबाइन करते हैं कैपिटल मार्केट लाइन को और एफिशिएंट पोर्टफोलियो को। तो ये जो पॉइंट है कैपिटल मार्केट लाइन पे, एलोकेशन लाइन पे भी तो होना ज़रूरी है, क्योंकि मेरा तो एलोकेशन वही है, उसके अलावा तो मैं कहीं एलोकेट करूँगा ही नहीं, उसके अलावा तो मैं कहीं एलोकेट करूँगा ही नहीं, इसीलिए कैपिटल एलोकेशन लाइन। और ये पॉइंट क्या हो गया मेरा? ये पॉइंट हो गया मेरा मीन वेरिएंस एफिशिएंट पोर्टफोलियो। और हर इंसान का याद रखना स्टूडेंट्स, रिस्क एवर्जन अलग अलग होता है। कोई कहीं पर इन्वेस्ट करना चाहेगा तो कहीं पर इन्वेस्ट करना चाहेगा, बट ये मेरा क्या है? Efficient portfolio. Clear? अब देखो मीन वेरिएंस एफिशिएंट पोर्टफोलियो से हम लोग क्या क्या चीज़ें को ग्राफिकली रिप्रेजेंट किए। नंबर वन, पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन। एक तो हमने पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन दिखाया, उसके अलावा हमने क्या दिखाया? शार्प रेशियो को। ये दोनों चीज़ हमने ग्राफिकली रिप्रेजेंट की। क्लियर? पोर्टफोलियो हम risky asset plus R F दोनों को कंबाइन करके दिखाते हैं। उसके बाद इसमें हमने क्या देखा? कैपिटल एलोकेशन लाइन को देखा। ठीक है, अब एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और समझ लो। दो एसेट है, एक्स और ये वाई, दोनों का एक्सपेक्टेड फ्यूचर प्राइस दो सौ रुपया है और करंट प्राइस इसका एक सौ चालीस है और इसका केवल पचास रुपया है। अब आप बताओ कौन से एसेट को परचेज करना चाहोगे, एक्स को कि वाई को? हम किसको परचेज करेंगे, वाई को। ये देखो एक्स को परचेज क्यों नहीं करेंगे, because x जो है वो ओवर प्राइज्ड है। क्या है? ओवर प्राइज्ड है, ठीक है। यहाँ से मैं आपको क्या बोलना वाला हूँ वो ये कि जो सी ए पी एम है, सी ए पी एम उसका एक्सपेक्टेड एक्सपेक्टेड पे ऑफ हमेशा कांस्टेंट होगा। ये देखो, मतलब फ्यूचर में आपको कितने रुपए मिलेंगे, दो सौ रुपये मिलेंगे, वो कांस्टेंट है। फ्यूचर में आपको दो सौ रुपये मिलेंगे, वो कांस्टेंट है। लेकिन जो एक्सपेक्टेड रिटर्न है, एक्सपेक्टेड रिटर्न है वो प्राइस पे डिपेंड करता है, वो हमारे करंट प्राइस पे डिपेंड करता है। प्राइस अगर कम होगा तो एक्सपेक्टेड रिटर्न ज़्यादा होगा, प्राइस अगर ज़्यादा होगा तो एक्सपेक्टेड रिटर्न कम होगा। रिटर्न मतलब आज मैंने मेरी कमाई कितनी है, यहाँ पर मेरी कमाई डेढ़ सौ रुपये है और यहाँ पर मेरी कमाई सिर्फ और सिर्फ सत्तर रुपये है। तो पे ऑफ तो दो सौ ही मिलेगा, फ्यूचर में मुझे दो सौ ही मिलेंगे, लेकिन फ़ायदा ज़्यादा कहाँ मिला, जहाँ पर मेरा प्राइस कम था। ये डेढ़ सौ रुपया क्या है, ये डेढ़ सौ रुपया मेरा रिटर्न है, ये सत्तर रुपया क्या है, मेरा रिटर्न है। तो return is dependent on the price, लेकिन जो पे ऑफ है वो मेरा कांस्टेंट होगा, ठीक है। तो सी ए पी एम का पॉइंट नंबर सेवन क्या हो जाएगा, इन इक्विलिब्रियम लिख लो, इन इक्विलिब्रियम, या फिर सी ए पी एम लिखो, C A P M expected pay off of an asset remains constant. C A P M expected pay off of an asset remain constant, but the assets expected return but the assets expected return must increase as its price falls, must increase as its price falls. Clear? C A P M क्या बोलता है? C A P M एक और बात बोला कि हर इंसान, हर इन्वेस्टर जो प्रोपोर्शन में risky risky plus risk free asset hold करेगा, वो प्रोपोर्शन डिपेंडिंग उसके एवर्जन पर हो सकता है। सपोज एक बोलेगा कि मैं अस्सी परसेंट अपना पैसा रिस्की में डालूंगा और बीस परसेंट आर एफ में डालूंगा। कोई बोला नहीं यार मैं तो चालीस परसेंट आर एफ में डालूंगा और साठ रिस्की में। एक आया मैं बोला मैं तो हंड्रेड परसेंट रिस्की में डालूंगा, मुझे तो डर ही नहीं लगता। और एक बोला ना भाई मुझे तो डर लगता है, मैं सिर्फ और सिर्फ आर एफ में ही इन्वेस्ट करूँगा। तो ये जो है allocation among risky and risk free depends. Clear? लेकिन जो रिस्की के अंदर जो इन्वेस्टमेंट होगा वो on the basis of market capitalization ही होगा। क्लियर?
अब यहाँ पर एक एजम्पशन लिया गया, वो बोले कि सब इन्वेस्टर्स, दुनिया में जितने भी लोग हैं सब इसी पॉइंट पे इन्वेस्ट करेंगे, मतलब सबका रिस्क एवर्जन भी सेम है। तो इस पॉइंट को, इस लाइन को, ये क्या था, capital allocation line. Capital allocation line जो वर्ड यूज़ हुआ वो इंडिविजुअल के लिए यूज़ हुआ। कैपिटल एलोकेशन जो वर्ड यूज़ हुआ वो इंडिविजुअल इंसान के लिए, हर इंसान का अलग अलग कैपिटल एलोकेशन लाइन था। लेकिन CAPM क्या बोला कि देखो भाई, हर एक व्यक्ति, दुनिया में जितना भी व्यक्ति है सबका यही लाइन है, सब सेम है, सबका सेम लाइन है। तो आप इसको कैपिटल एलोकेशन लाइन की बजाय कैपिटल मार्केट लाइन बोल दो। मतलब ये पूरे मार्केट में जितने भी इन्वेस्टर हैं सब इसी लाइन में इन्वेस्ट करते हैं। तो उन्होंने क्या बोल दिया कि जो हमारा कैपिटल एलोकेशन लाइन है वो क्या है, capital market line, but in which situation, in in equilibrium, in equilibrium where demand and supply of the assets are equal. Clear? तो हमारा पॉइंट नंबर क्या हो, नाइन क्या हो जाएगा, capital allocation line is equals to capital market line in equilibrium. Clear? तो यहाँ पर जब हमें रिस्क प्रीमियम निकालना है, क्या निकालना है, risk premium, that is return minus R F. हमारा रिस्क प्रीमियम होता है, जो भी नॉर्मल रिटर्न है, सपोज दस परसेंट है लेकिन आर एफ तीन परसेंट, तो रिस्क प्रीमियम कितना हुआ, सात। ये रिस्क प्रीमियम कैसे कैलकुलेट हुआ इस सिचुएशन में, ये कैलकुलेट होता है risk aversion, risk risk aversion into जो भी मार्केट की वॉलेटिलिटी है, मार्केट वॉलेटिलिटी। ठीक है, तो इसको हम लोग सिंबल में ऐसे दिखाते हैं और मार्केट वॉलेटिलिटी को सिग्मा स्क्वायर। ठीक है, अब देखो दो हज़ार सात आठ का जो हुआ था उस केस में क्या हुआ, प्राइस मार्केट में बहुत गिर गया। CAPM क्या बोलता है, जितना दाम गिरेगा मेरा रिटर्न उतना ज़्यादा होगा। क्यों? क्योंकि वो तो रिस्क था, अब रिस्क के बदले मुझे रिटर्न ज़्यादा देना होगा। इसका मतलब रिटर्न का मतलब क्या होता है, रिस्क प्रीमियम। तो risk premium, risk premium is directly proportional to the market variance. Variance मतलब एक तरह से वॉलेटिलिटी। जितना ज़्यादा मार्केट वॉलेटिलिटी होगा उतना ही ज़्यादा तुमको रिस्क प्रीमियम मिलेगा। ठीक है, दूसरा पॉइंट से समझो, जितना ज़्यादा इंसान का रिस्क एवर्जन होगा, सोचो प्रीमियम उतना ही ज़्यादा होगा। मल्टीपल में है ना, ये बात हमेशा देख लो। अगर कोई भी सपोज यहाँ पर x है equals to x equals to y three y है, y क्या है मेरा रिस्क एवर्जन है। जितना ज़्यादा रिस्क एवर्जन बढ़ेगा उतना ज़्यादा तो मेरा x का वैल्यू बढ़ेगा। x क्या है, रिस्क प्रीमियम, y क्या है, एवर्जन। तो जितना ज़्यादा मैं डरूंगा उतना ज़्यादा मुझे प्रीमियम चाहिए। क्लियर?
पॉइंट नंबर टेन, अब अगर हम लो बीटा शेयर की बात करें, बीटा याद करो वापस से बीटा पे आ जाएंगे, मार्केट का मार्केट का वॉलेटिलिटी दिखाता है कि कितना प्रोपोर्शनेट में तुमको रिस्क प्रीमियम मिलना चाहिए। अगर किसी शेयर का लो बीटा है तो जो लो बीटा शेयर होते हैं ना, they perform well, they perform well during bad times, perform well during bad time. जब समय ख़राब होता है तब ये लो बीटा शेयर अच्छा परफॉर्म करते हैं। क्लियर? चलो अब हम लोग कुछ C A P M की लिमिटेशंस देखते हैं, जिसमें से सबसे पहला लिमिटेशन बोलता है C A P M क्या मानता है कि इन्वेस्टर के पास सिर्फ और सिर्फ फिनेंशियल वेल्थ है। इन्वेस्टर के पास क्या है? सिर्फ और सिर्फ फिनेंशियल वेल्थ है। बट ऐसा सच नहीं है, क्योंकि इन्वेस्टर का जो सपोज मैं इनकम की अगर बात करूं तो वो मार्केट पे डिपेंड करता है। अगर इकोनॉमिक ग्रोथ कम है तो उसकी इनकम कम होगी, उसकी इनकम, उसका जो खर्चा है वो इन्फ्लेशन पे डिपेंड करेगा। तो बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जिससे उसकी वेल्थ, उसकी एसेट, उसकी इनकम स्ट्रीम्स और उसकी लाइबिलिटीज़ डिटरमाइन की जाती है। तो वो हम लोग नहीं बोल सकते कि उसके पास सिर्फ और सिर्फ फाइनेंशियल वेल्थ जो है वो फिक्स्ड है। Point number B, that is investor have mean variance utility. Mean variance utility मतलब वो बोलता है कि जो इन्वेस्टर है उसको रिस्क और रिटर्न एक जैसा लगता है, ठीक है। बट जो रियलिटी है वो ये है कि अगर उसको लॉस होता है ना तो ज़्यादा दुख होता है और इनकम होती है तो उतनी खुशी नहीं होती। तो मतलब यहाँ पर जो गेन और लॉसेज है उसके बीच में जो यूटिलिटी है, जो उसको फ़ायदा या नुकसान मिलता है इंटरनली, वो बोलता है कि नुकसान में ज़्यादा दुख होता है और कमाई में उतना गेन में उतना सुखी नहीं होता वो, ठीक है, रियलिटी। बट C A P M मानता है कि उसका एवर्जन सेम है। तो रियल वर्ल्ड में अगर किसी स्टॉक का हमें ऐसा लगता है कि वो टूटेगा तो इंसान को ज़्यादा डर लगेगा, तो जितना ज़्यादा डर लगेगा उसको उतना ज़्यादा रिटर्न मिलेगा। बट C A P M क्या बोलता है कि एक परसेंट बढ़ने का और एक परसेंट गिरने का रिटर्न आपको सेम होना चाहिए, ठीक है। बट अगर कोई शेयर बोलता है कि नहीं मैं गिरने के लिए ज़्यादा बना हूँ तो वहाँ पर उसकी रिटर्न ज़्यादा होंगे क्योंकि मुझे वहाँ पर डर ज़्यादा लगता है। नंबर सी, C A P M बोलता है कि सिंगल पीरियड इन्वेस्टमेंट है, लेकिन रियलिटी में तो ऐसा नहीं होता है।
रियलिटी में लोग अलग अलग मार्केट में अलग अलग तरीके से इन्वेस्ट करते हैं और बहुत बार रीबैलेंसिंग भी करते हैं, बाय सेल बाय सेल चलता रहता है। तो ये मल्टी पीरियड स्ट्रेटेजी होती है रियल लाइफ में। बट C A P M बोलता है नहीं, तुम्हारा सिंगल पीरियड ही इन्वेस्टमेंट होगा। ठीक है। नंबर डी, वो बोलता है कि सारे इन्वेस्टर होमोजीनियस है, मतलब सब सेम है, तभी तो उसने कैपिटल मार्केट लाइन बना दी थी। बट रियलिटी ऐसी नहीं है, हर इन्वेस्टर अलग अलग है, सबकी एक्सपेक्टेशन अलग अलग होती है। आज मुकेश अंबानी और मेरी एक्सपेक्टेशन क्या सेम है क्या? वो पचास हज़ार करोड़ रुपए इन्वेस्ट करता है, मैं पचास हज़ार रुपये इन्वेस्ट करता हूँ, तो दोनों में बहुत एक्सपेक्टेशन में बहुत डिफरेंस है। नेक्स्ट, C A P M बोलता है मार्केट में ना तो कोई टैक्स है ना ही कोई ट्रांजैक्शन कॉस्ट है। No tax and no transaction cost. अगर ऐसा होता, अगर no tax no transaction cost होता तो पॉसिबल है रियलिटी में? तो ये एजम्पशन ऐसी है जो रियलिटी में पॉसिबल ही नहीं है। ठीक है। एफ, इन्वेस्टर्स को प्राइस टेकर बोला गया है। C A P M क्या बोलता है? That investor are price taker, but reality क्या है? इन्वेस्टर्स are price setters, कि वो प्राइस सेट करते हैं। Clear? And last limitation, C A P M बोलता है कि मार्केट में इंफॉर्मेशन अवेलेबल है सबके पास और फ्री है। अगर ऐसा होता तो क्या कोई इंसान रिसर्च में, डेवलपमेंट में, थियोरीज में, मॉडल्स में, एल्गोरिदम्स में क्या पैसा इन्वेस्ट करता? नहीं करता। वो करता है, क्यों करता है? Because वो इन्वेस्टमेंट, वो इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने में भी पैसा इन्वेस्ट करता है, क्योंकि वो फ्री नहीं है। उसको कलेक्ट करने के लिए ह्यूमन रिसोर्स चाहिए, टेक्नोलॉजी चाहिए, लोग चाहिए, तब जाके वो कलेक्ट कर सकता है। तो ये सब क्या है? ये सब हमारी उसकी लिमिटेशंस है। किसकी? C A P M की। क्लियर? तो देखो हमारे पास दो तरह के मॉडल है, एक जो सिंगल सिंगल और एक मल्टी फैक्टर। ठीक है। सिंगल में हमने एग्जांपल देखा C A P M का। ठीक है। मल्टी फैक्टर मल्टी फैक्टर का मैं आपको एग्जांपल दे सकता हूँ A P T, that is arbitrage pricing theory. ये मैं आपको एग्जांपल दिया हूँ मल्टी फैक्टर मॉडल का, आर्बिट्राज प्राइसिंग थियोरी। ये हमारा क्या है? MultiFactor model. ये क्या है? Single factor model. मैंने बताया था ना इस चैप्टर में सिंगल फैक्टर और मल्टी फैक्टर मॉडल के बीच में एक कंपैरिजन भी है। तो C A P M और अगर मैं ए पी टी के बीच में कंपैरिजन कर दूं तो मुझे क्या मिल जाएगा? दोनों के बीच का कंपैरिजन मिल जाएगा। मल्टी फैक्टर मॉडल क्या क्या इंक्लूड करता है? जैसे कि जी डी पी ग्रोथ, जैसे कि जी डी पी ग्रोथ हो गया, इकोनॉमिक ग्रोथ हो गया, लो कंजम्पशन हो गया, इन्फ्लेशन हो गया, इंटरेस्ट रेट हो गया, ये सब factors multi factor model include करता है। क्लियर? और ये जो ए पी टी है ये बेसिकली कैसा रिलेशनशिप शो करता है? लीनियर रिलेशनशिप शो करता है, लीनियर रिलेशनशिप शो करता है between the expected return, between expected return to the exposure of risk factor, to the exposure of risk factor. या फिर हम ये भी बोल सकते हैं कि expected return is a function of all risk factors. और कैसा फंक्शन है? लीनियर फंक्शन है। क्लियर? C A P M क्या बोलता था कि डाइवर्सिफिकेशन से बेनिफिट होगा, MULTIFACTOR MODEL भी बोलता है कि डाइवर्सिफिकेशन करो तुमको बेनिफिट होगा। C A P M बोलता था आइडियोसिंक्रेटिक रिस्क आपका एलिमिनेट हो जाएगा, MULTIFACTOR MODEL भी बोलता है कि आपका आइडियोसिंक्रेटिक रिस्क एलिमिनेट हो जाएगा। क्लियर? ये दोनों बात एक और कॉमन बोलते हैं कि इन्वेस्टर have optimal exposure, मतलब वो एकदम एफिशिएंट फ्रंटायर में ही अपना पैसा लगाता है। एक और बात सेम बोलता है कि ये दोनों मार्केट पोर्टफोलियो में इन्वेस्ट करते हैं। क्या, किसमें? मार्केट पोर्टफोलियो में। ठीक है। और यहाँ पर भी बोलता है कि वो एसेट पे उसको रिवॉर्ड नहीं मिलता है, उसको रिवॉर्ड मिलता है फैक्टर के रिस्क पे। ये भी बोलता है कि तुम्हारा जो फैक्टर्स है उसके रिस्क पे ही रिवॉर्ड मिलेगा, मतलब जो प्रीमियम, रिवॉर्ड का मतलब प्रीमियम मिलेगा। लेकिन एजम्पशन क्या है कि ना तो आर्बिट्राज है और ना ही इक्विलिब्रियम। क्लियर? तो C A P M में तो एक ही फैक्टर था, मार्केट, और मार्केट के बदले तुमको प्रीमियम मिल जाता था। लेकिन यहाँ पर तो बहुत सारे फैक्टर है। सपोज तीन फैक्टर अलग अलग दिए हुए, जी डी पी दे दिया, इन्फ्लेशन दे दिया और इंटरेस्ट रेट, तो तीनों के लिए आपको अलग अलग रिस्क प्रीमियम मिलेगा और टोटल रिस्क प्रीमियम कितना मिलेगा वो भी पता चल जाएगा। ठीक है। एक और चीज़ कॉमन क्या है, यहाँ पर बीटा होता था फैक्टर का, यहाँ पर भी जो फैक्टर्स है उनके बीटा को ही कैलकुलेट किया जाता है, जिसमें हम लोग बोलते हैं फैक्टर बीटा। मतलब जी डी पी का एक अलग बीटा होगा, इंटरेस्ट रेट का एक अलग बीटा होगा, इन्फ्लेशन का एक अलग बीटा होगा। मतलब इन तीनों का हम लोग बीटा निकालेंगे और उनके फैक्टर्स से मल्टीप्लाई करेंगे। यहाँ पर एक ही बीटा होता था क्योंकि एक ही फैक्टर होता था, यहाँ पे मल्टीपल बीटा है क्योंकि मल्टीपल फैक्टर्स हैं।
और वैल्यूएबल एसेट जो होती है उसका जो प्रीमियम होता है, रिस्क प्रीमियम, वो कम होता है। वैल्यूएबल एसेट क्या होती है? जो बैड टाइम्स में भी, बुरे समय में भी आपको एक रिटर्न देती है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? वैल्यूएबल एसेट बोलते हैं। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमने C A P M को बहुत अच्छे से इन डिटेल उसका छोटा छोटा कॉन्सेप्ट अच्छे से कवर अप किया है, ठीक है। अगर आपको वीडियो रियली अच्छी लगे तो I request you please like the video and post your comment. The your comment will be really helpful to me. मेरे को पता चलेगा कि हाँ my teaching, अगर आपको कहीं पर कुछ लगता है कि this should be improve, please let me know. अगर आपको लगता है कि आपको इस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, please inform me, I will surely make a video on the topic given by you. And अगर आपको मेरी टीचिंग स्टाइल अच्छी लगती है तो kindly follow my lectures from now onwards. Okay, thank you students.